मौन मनक बक्सा के सफा सुथरा राखे के चाही, ऊंच ठाव में राखे के चाही, जोन ठावे बाग बगीचा फूल मनक रस और पराग देवे वाला ऐदका फूल रहे हुआ मौन मन के पूरा खाएक भेटायल सेहे लगिन इसने ठाव कर चुनाव करू। उसन छता से मौध के निस्कायक चाही जेकर 80 फीसदी भाग मौध कर मोम्स कर ढपनी से मुंदाल रहे। उसन छता से मौध निस्कायक चाही जेकर 80 फीसदी भाग मौध कर मोम ढपनी से मुंदाल रहे, नहीं तो बिगर पाकल मौध कर आमद होएक या कि खराब होएक डर रहल। जहाँ तक हो सके तो पिलवा मनक नाश करे या दवाई मनक प्रयोग पूरा पूरी फूल खिलल से नी करे चाहिए, काले की पूरा फूल खिलल देख के मधुमाछी मन ओहे फूल मन में जाए ना, और यदि पिलवा नाश करे या दवाई उमन के रस भेटाए जाए तो इकर से मौध बढ़िया नहीं बनी। जरूरत पड़ले घोल बनाए के सांझ बेरा छिड़क देख चाहिए। आइज कर बेरा में मौन पोसे कर मुध मंतर है कि बक्सा में जवान मौन मन के अधिक से अधिक संख्या में रखे चाहिए। अब मौध प्रशोधन। मौध तो मौध छता में मौध कर मोम ढपनी से मुंदाल है, अब के निस्कायक है और उकर से मौध निकलायक है। तो मौध प्रशोधन कालखे करे है सीखो जानू। मौध एगो मीठा चिपचिपा और तरल पदार्थ है जेकर से मधुमाछी मन फूल मनक रस ग्रंथि मन से निस्केक वाला रस के अपन काया में जमा कर के छता में चुईसन और छता कर काठ मन में जमा कर दें। मौध निस्कायक दो नियर करल जायल। पहिल है निष्कासन यंत्र से और दूसर है ऐंठ के या कि हाथ से छता के चीप के। हाथ से छत्ता के ऐंठ के या कि चीप के निस्कायक बेरा छत्ता में पोसायक वाला अंडा छुआ दैब जायल और उमनक काया कर रस मधु में मेस जायल। ई नियर कर मौध के ऐदका दिन तक बेस नियर नी राखल जा सकेल और इकर कीटाणुओं बने खतरा बनल रहल। आधुनिक मौध पालन लकड़ी कर बनाल विशेष बक्सा में करल जायल और ई बक्सा मन कर भीतरे फ्रेम रहेल जेकर में मधुमाछी मन छत्ता बनायन। मौध निस्कायक ले ई फ्रेम मन के मौध निस्कायक यंत्र में घुमाल जायल, काले की छत्ता कर कोठा में मौध बाहरे निसेक जायल। ई नियर निस्काल मौध कोनो नियर दूषित नी होयल।
इकर में पानी कर मात्रा बगरा नी होयल, जेकर से इके बगरा दिन तक बढ़िया से राखल जा सकेल। मौध कर प्रशोधन घरेलू विधि से या कि मौध प्रशोधन संयंत्र से करल जायल। घरेलू विधि में मौध के रौद में रख के या कि वाटर बाथ सिस्टम में प्रशोधित करल जायल। ई विधि में कोनो बड़ बासन में या कि डेगची में पानी रख के गरम करें। छोट बासन में मौध के मलमल कर लुगा में छाँक के रखल जायल। अब बड़ बासन कर पेंदी में लकड़ी कर गुटका रख के छोट बासन के रख देव। उकर बादे इके माने कि बड़ बासन के चूल्हा में रख के 600 सेंटीग्रेड में आधा घंटा तक गरम करू। इसन करले मौध आग में सीधे सीधे नी जायल और अप्रत्यक्ष रूप से गरम हो जायल। ई विधि से प्रशोधन में यदि मौध अधिका देरी तक और अधिका तापमान में गरम हो जायल, इकर से मौध का रंग, गमक और स्वाद प्रभावित होयल। इसन कर ले मौध आग में सीधे नी आयल और अप्रत्यक्ष रूप से गरम हो जायल। यदि ई विधि से प्रशोधन नी करल जाए तो मौध अधिका देरी तक और अधिका तापमान में गरम हो जायल, जेकर चलते मौध का रंग, गमक और स्वाद सब प्रभावित होयल। मौध कर बढ़िया प्रशोधन आधुनिक संयंत्र से करे चाहिए। ई पूरा पूरी स्वचालित प्लांट है। इकर में प्रीहीटिंग टैंक लागल रहेल। इकर तापमान 400 सेंटीग्रेड रहेल। ई टैंक में अप्रशोधित मौध के डाल देल जायल। मौध गरम होए के पातर हो जायल, जेकर से उकर में रहल मोम सहजे सहज अलगे अलग हो जायल। ई टैंक से मौध मोटर से माइक्रो फिल्टर चेम्बर में पहुंचायल, जहां मोम, परागकण और औरो गंदा मन के अलग करल जायल। हिया से मौध प्रोसेसिंग टैंक में जायल, जेकर में जेकर में पानी कर तापमान 550 सेंटीग्रेड से 600 सेंटीग्रेड रहेल। ई तापमान में मौध 10 से 15 मिनट तक जायल। ई तापमान कर मौध कर रहल खमीर माने कि डस्ट मर जायल। ई प्रशोधित मौध अब कूलिंग टैंक में अब ई प्रशोधित मौध कूलिंग टैंक से गुजर के सेटलिंग टैंक में भरेक लागेल। मौध में रहल पानी कर अधिका मात्रा वाष्पित होए के वैक्यूम पंप से बाहरे निसक जायल। देखो ई यंत्र कर यदि हमरे मन प्रयोग कर ली तो कितना बढ़िया से मौध निसक गेलक।